Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों यहाँ पे क्लास सिक्स NCERT की Geography के MCQ जो है उसको हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। यानी क्लास सिक्स जो Geography सब्जेक्ट है उसमें जो एक्सरसाइज में MCQ जो दिए गए हैं उसको हम लोग टोटल यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और टोटल क्लास सिक्स में थर्टी थ्री MCQ दिए गए हैं, उसको सारे को ही आज इस सिंगल वीडियो में हम लोग यहाँ पे कवर करेंगे, जो कि आपको सिविल सर्विसेज के एग्ज़ाम के लिए, चाहे स्टेट पीसीएस हो या यूपीएससी हो, दोनों के लिए प्रीलिम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती है ये सारी एमसीक्यूज़। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का पहला प्रश्न यहाँ पे, the planet is known as the earth twin is, यानी अर्थ का ट्विन किस प्लेनेट को बोला जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे वीनस थर्ड हमारा आंसर हो जाएगा। वीनस को अर्थ का ट्विन बोला जाता है क्योंकि जो वीनस है उसकी साइज और जो साइज है और जो शेप है दोनों ही लगभग में अर्थ के इक्विवेलेंट है, थोड़ा सा कम है बट अर्थ जैसा ही है, इसलिए अर्थ का ट्विन बोला जाता है वीनस को। दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि आपके टोटल 33 में से कितने जो प्रश्न हैं वो आपके सही हुए, और वीडियो को देखते ही आप यहाँ पे अपने तरफ से आप क्वेश्चन को आंसर देने की कोशिश करना, ठीक है। तो आप आ, लास्ट में आप कमेंट करके बताना कितने आपके सही हो रहे हैं इस पर। तो दोस्तों आज का दूसरा यहाँ पे है, which is the third nearest planet to the sun. Sun के नियरेस्ट थर्ड प्लेनेट कौन सी है? देखो ये हमारी सन हो गई, सन के नियरेस्ट आप देखोगे सबसे नियरेस्ट हमारी मरकरी हो गई, मरकरी के बाद आप देखोगे तो वो आपकी वीनस आ जाएगी, फिर अर्थ है, अर्थ के बाद हमारी मार्स आ जाएंगे, फिर आप देखोगे एस्टेरॉयड बेल्ट होंगे, फिर जुपिटर, फिर सैटर्न, फिर हमारी यूरेनस और नेपट्यून, ठीक है। तो थर्ड जो हमारी नियरेस्ट है सन से वो हमारी अर्थ यहाँ पे आएगा, दो का टू इसका आंसर होगा। तो आ, तीसरा आज का प्रश्न है दोस्तों यहाँ पे, all the planet move around the sun is a, किस पाथ में जो प्लेनेट होती है सन के अराउंड मूव करते हैं? तो दोस्तों यहाँ पे इलोंगेटेड जो पाथ है, यानी कि आप बोल सकते हो यहाँ पे इलिप्टिकल जो पाथ है या इलोंगेटेड जो पाथ है उस पाथ में सन के अराउंड प्लेनेट मूव करती है। तो तीसरा का थ्री यहाँ पे आंसर हो जाएगा। चौथा यहाँ पे the pole star indicate the direction to the, देखो पोल जो स्टार है वो एक ही डायरेक्शन में रहती है, कहीं से भी अर्थ से देखोगे तो नॉर्थ साइड आपको देखने को मिलेगी। तो चार का ये हमारा दूसरा आंसर हो जाएगा, नॉर्थ इंडिकेट करती है Pole Star, जिसको हिंदी में ध्रुव तारा भी बोलते हैं।
पांचवा यहाँ पे है asteroid are found between the orbit of. Asteroid जो बेल्ट्स हैं वो कहाँ पे पाए जाते हैं? दोस्तों ये मार्स और जुपिटर के बीच में एस्ट्रॉयड बेल्ट्स आपको देखने मिलेंगे। तो पांचवा का दूसरा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। तो छठा यहाँ पे क्वेश्चन है the values of prime meridian is. देखो prime meridian का मतलब है यहाँ पे जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड। लॉन्गिट्यूड का मतलब आप यहाँ पे, या मेरिडियन का मतलब जो हमारी अर्थ है नॉर्थ और साउथ जो पोल है उसको इमेजिनरी लाइन जो जोड़ती है उसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूड। तो जीरो डिग्री जो लॉन्गिट्यूड होती है या prime meridian हमारी होती है वो हमारी जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड होती है। ये हमारे ग्रीनविच जो लंदन की लाइब्रेरी है वहाँ से होके गुजरती है। तो छः का हमारा दूसरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो सातवां यहाँ पे है दोस्तों the frigid zone lie near. देखो frigid zone की बात करें तो अर्थ को तीन जोन में डिवाइड किया गया है। एक है हमारी टोरिड जोन जो आपको equator के आसपास देखने मिलेगी, यानी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बीच का आपको देखने मिलेगी टोरिड जोन। फिर आपको टेम्परेट जोन में देखने मिलती है जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और जो हमारी आर्किट अंटार्क सॉरी आर्कटिक सर्कल होती है उसके बीच में मिलती है। frigid zone जहाँ पे आपको जो सन होती है हॉरिजन से बहुत ही ऊपर नहीं उठती है और वो हमारी पोल की नियर मिलती है। ठीक है, बहुत ही कोल्ड कोल्ड होता है। तो सात का ए हमारा आंसर हो जाएगा the poles. आठवां प्रश्न यहाँ पे the total number of longitudes are. देखो longitudes अभी हमने डिस्कस किए थे कि नॉर्थ और साउथ पोल को जो जोड़ते हैं इमेजिन लाइन वो हमारे लॉन्गिट्यूड होते हैं और prime meridian हमारे जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड होती है और जीरो डिग्री से आप देखोगे ईस्टवर्ड कीवर्ड देखोगे तो एक सौ अस्सी वन एट्टी लॉन्गिट्यूड है और वेस्ट की ओर देखोगे तब पर भी आपको 180 लॉन्गिट्यूड देखने मिलेंगे। टोटल यहाँ पे 360 लॉन्गिट्यूड होते हैं। टोटल नंबर ऑफ लॉन्गिट्यूड हमारा आठ का ए हो जाएगा 360। तो नवा क्वेश्चन देख लेते हैं आज का। The Antarctic circle is located. देखो दो सर्कल होती है, आर्कटिक और Antarctic. Arctic circle आपको नॉर्दर्न हेमिस्फीयर देखने मिलेंगी जो हमारी 66.5 डिग्री नॉर्थ होती है। Antarctic circle हमारी 66.5 डिग्री साउथ होती है, वो आपको सदर्न हेमिस्फीयर में देखने को मिलती है। तो नाइन का हमारा दो इसका आंसर हो जाएगा the southern hemisphere. अब हमारा दसवां क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे। The grid is network of. देखो Grid जो होती है अर्थ में जो लैटिट्यूड है लॉन्गिट्यूड है दोनों पैरेलल होते हैं, दोनों एक कट करते हैं, Grid जैसा network बनाते हैं। तो Grid क्या होती है? Parallel of latitude and meridian of longitude, इसको हम Grid बोलते हैं। दस का ए हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। ठीक है, दस का ए हमारा आंसर हो गया। अब हम लोग ग्यारहवां देखते हैं यहाँ पे।
तो ग्यारहवां है दोस्तों, the movement of earth around the sun is known as. देखो अर्थ हमारी दो तरह से मूवमेंट करती है, एक तो अपने ही पाथ पे रोटेट करती है उसको बोलते हैं रोटेशन, एक होती है सन के अराउंड मूव करती है उसको बोलते हैं रिवोल्यूशन। तो ग्यारह का हमारा दूसरा आंसर हो जाएगा रिवोल्यूशन करती है हमारी सन। बारहवां है दोस्तों यहाँ पे the direct ray of sun fall on the equator on. अब देखो आ, आपको पता होगा सन जो हमारी होती है, आ, सन की जो Direct रेज होती है वो हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तक मूव करती रहती है और equator पे दो दिन डायरेक्टली यहाँ पे फॉल होती है, एक हमारे मार्च में, एक होती है सितंबर में। सितंबर में कौन सा दिन होता है आपको कमेंट करके बताना है कि उस दिन हमारे equator डायरेक्ट हमारी सनरेज equator पर फॉल करती है, उसको बोलते हैं इक्विनॉक्स। ठीक है, 21 मार्च को equator पर फॉल करती है तो 12 का ए हो जाएगा, उसको बोलते हैं इक्विनॉक्स। इस दिन क्या होती है कि दोनों ही हेमिस्फीयर में इक्वल डे और इक्वल नाइट होता है, तो हमारा 12 का ए हो जाएगा। दूसरा बताना है दूसरे दिन कमेंट करके आप बताना है दूसरा जो हमारे डे है कब हमारे equator पर फॉल करती है, दूसरे इक्विनॉक्स का डे क्या है। तो 12 का हमारा ए आंसर हो गया। तेरहवां यहाँ पे दोस्तों Christmas is celebrated in summer in which country. देखो Christmas कब होती है, Christmas होती है 25 दिसंबर को। 25 दिसंबर में आप देखोगे इंडिया या नदर्न हेमिस्फीयर में विंटर होता है, लेकिन आपको जो हमारी सदर्न हेमिस्फीयर में वहाँ पे समर होता है। तो ऑस्ट्रेलिया सदर्न हेमिस्फीयर में बिलोंग करता है, तो ऑस्ट्रेलिया में Christmas समर में यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। तेरह का हमारा थ्री यहाँ पे आंसर हो जाएगा। चौथा यहाँ पे क्वेश्चन है cycle of the season is cause due to. जो हमारे सीजन की जो साइकिल होती है, यानी कि जब समर से फिर रेनी सीजन आता है, रेनी सीजन से हमारी विंटर आती है, ये किसके किसके चलते होता है, रोटेशन या रिवोल्यूशन या ग्रेविटेशनल। तो दोस्तों यहाँ पे रिवोल्यूशन के चलते जो हमारी अर्थ होती है सन के राउंड जो चक्कर लगाती है उसके चलते हमारी सीजन की यहाँ पे चेंजेज होती है। चौदह का हमारा दूसरा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अब हम लोग मैप से रिलेटेड है कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। Map showing the distribution of forest are. देखो मैप आप देखोगे तो तीन टाइप की मैप होती है यहाँ पे, फिजिकल मैप, पॉलिटिकल मैप और थीमेटिक मैप। फिजिकल मैप यहाँ पे होती है जिसमें कि नेचुरल जो फीचर्स होते हैं जैसे माउंटेन्स हो गए, प्लेट्यू हो गए, प्लेन हो गए, रिवर हो गए, ये सबको यहाँ पे शो किया जाता है। और जो हमारी पॉलिटिकल मैप होती है उसमें जैसे सिटीज हो गए, टाउन हो गए, विलेज, उसको यहाँ पे पॉलिटिकल जो एंटिटी है उसको यहाँ पे दर्शाया जाता है। जो थीमेटिक मैप होती है उसमें पर्टिकुलर स्पेसिफिक जो इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशन होती है उसको यहाँ पे दिखाया जाता है। जैसे मान लो रोड हो गए, रेनफॉल हो गए या फॉरेस्ट हो गए, ठीक है। तो फॉरेस्ट का डिस्ट्रीब्यूशन हमारे थीमेटिक मैप में हम यहाँ पे शो करते हैं। तो पंद्रह का हमारा दूसरा यहाँ पे आंसर हो जाएगा थीमेटिक मैप।
सोलहवां है दोस्तों, the blue colour is used for showing. Map में ब्लू कलर किसके लिए यूज किया जाता है? तो दोस्तों वाटर बॉडीज, वाटर को यहाँ पे शो करने के लिए ब्लू कलर का यूज किया जाता है। तो कलर में आप देखोगे तो यहाँ पे जैसे मैप की तीन मेजर कंपोनेंट होती है, एक होती है डिस्टेंस, दूसरी होती है डायरेक्शन, तीसरी होती है सिंबल। सिंबल के अंदर हमारी शेप, कलर ये सब आती है। तो कलर यहाँ पे वाटर बॉडीज को ब्लू कलर में यहाँ पे दर्शाया जाता है। तो सत्रहवां यहाँ पे तो क्वेश्चन है दोस्तों, the compass is use, compass किसके लिए यूज किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे मीन डायरेक्शन नॉर्थ और साउथ को फाइंड करने के लिए यहाँ पे कंपास का यूज किया जाता है। तो डायरेक्शन फाइंडिंग के लिए यहाँ पे यूज किया जाता है। सत्रह का हमारा दूसरा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अब देखो अठारहवां यहाँ पे दिया था स्केल is necessary. Scale का मतलब यहाँ पे कि जो बड़ी मैप होती है, यानी कि मान लो अर्थ को स्केल डाउन करके छोटे से एक पेपर में बनाना, तो उसके लिए क्या यूज, क्या स्केच में यूज करते हैं? दोस्तों स्केच हमारी रफ एक तरह से इमेज होती है, इसमें स्केलिंग का यूज नहीं किया जाता। सिंबल तो एक तरह से पार्ट होती है। मैप में हमारे यूज किया जाता है स्केलिंग का, ठीक है। तो स्केल डाउन करने का यूज किया जाता है मैप में, जिसमें कि जो एक्चुअल हमारी जो साइज होती है, जैसे मान लो कंटिनेंट को दिखाना है तो कंटिनेंट की जो साइज है, मान लो एशिया की जो साइज है और अफ्रीका की जो साइज है, उसको स्केल डाउन करके सेम साइज में आपको पेपर में दिखाना होता है, उसको बोलते हैं स्केल। यहाँ पे मैप के लिए नेसेसरी एलिमेंट होता है। तो अठारह का ए हमारा आंसर हो गया। उन्नीसवां देख लेते हैं यहाँ पे, the mountains range that separate Europe from Asia. Actually Europe और एशिया दोनों को मिला के यूरेशिया बनता है, और एशिया यूरोप को जो हमारी माउंटेन्स रेंज जो हमारी सेपरेट करती होती है यूराल माउंटेन, जो कि रसिया में आपको लोकेटेड है, ठीक है। हिमालय तो इंडिया में लोकेटेड है। एंडीज आपको कमेंट करके बताना है कि एंडीज हमारी रॉकीज और एंडीज दोनों कहाँ पे लोकेटेड है, ये आपको कमेंट करके बताना है। तो यहाँ पे नौ उन्नीस का हमारा तीसरा यहाँ पे आंसर हो गया। आ, दोस्तों यहाँ पे उन्नीसवां जो क्वेश्चन है, the continent of North America is linked to the South America by. आप देखोगे नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका एक पनामा जो आपको कंट्रीज है वहाँ से लोके लिंक किया गया है। तो यहाँ आप देखोगे इसको बोलते हैं इस्थमस, ठीक है। इस्थमस क्या होती है कि एक नैरो लैंड होती है जो दो लैंड मास को जोड़ती है, ठीक है। दो लैंड मास यहाँ पे नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका हो गया है। नैरो जो स्ट्रिप होती है लैंड की उसको बोलते हैं इस्थमस। इस्थमस से हमारी नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका जोड़ती है। स्ट्रेट तो नैरो हमारी वाटर बॉडीज होती है जो दो लैंड मास को सेपरेट करती है। और कनाल तो आपको पता ही होगा। तो इक्कीसवां के दोस्तों यहाँ पे the major continent of the atmosphere by percentage is, sorry the major constituent of the atmosphere by percentage is. तो एटमॉस्फेयर की जो कंपोजिशन है उसमें आप देखोगे नाइट्रोजन की मात्रा सबसे ज़्यादा है। नाइट्रोजन की मात्रा आप देखोगे तो आपको लगभग में कितने देखने मिलेंगे, नाइट्रोजन की मात्रा आपको 78 परसेंट आसपास देखने मिलेंगे, ऑक्सीजन की 21 परसेंट के आसपास देखने मिलेंगे और यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड परसेंटेज 0.03 परसेंट होती है। थर्ड लार्जेस्ट हमारा कार्बन डाइऑक्साइड ना होकर हमारे आर्गन गैस है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो मेजर कंपोजिशन है वो हमारी नाइट्रोजन की है, ठीक है। इक्कीस का हमारा ए हमारा आंसर हो जाएगा। अब देखो बाईसवां यहाँ पे है the domain of earth consisting of solid rock is. देखो अर्थ में जो डोमेन है, डिफरेंट डोमेन है, डिफरेंट डोमेन का मतलब यहाँ पे जो हमारी एटमॉस्फेयर है, हाइड्रोस्फीयर है, लिथोस्फीयर है और बायोस्फीयर है, चार हमारी अर्थ की डोमेन है। उसमें से जो solid रॉक है उसको बोलते हैं लिथोस्फीयर, ठीक है। जो हमारी क्रस्ट अपर जो लेयर होती है उसको बोलते हैं लिथोस्फीयर। तो बाईस का हमारा तीसरा यहाँ पे आंसर हो जाएगा। और जो गैसियस पार्ट है हमारी अर्थ की वो हमारी एटमॉस्फेयर है, जो लिक्विड पार्ट है वो हमारी हाइड्रोस्फीयर है और जो फ्लोरा और फौना वाला पार्ट है वो हमारी बायोस्फीयर है। तो ये बाईस का हमारा थर्ड यहाँ पे आंसर हो जाता है। तेईसवां है दोस्तों, which is the largest continent, कौन सा लार्जेस्ट कंटिनेंट है? तो यहाँ पे सबसे लार्जेस्ट कंटिनेंट आपको वैसे तो एशिया देखने मिलती है, तो यहाँ पे तेईस का दो आंसर हो जाएगा, लेकिन आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर में लिखना है तो एशिया फर्स्ट है, उसके बाद अफ्रीका का नंबर आता है, उसके बाद हमारी नॉर्थ अमेरिका का नंबर आता है, उसके बाद हमारी South America का नंबर आता है, उसके बाद हमारी Antarctic जो है वो हमारी आएगी और उसके बाद हमारी आएगी यूरोप, फिर हमारा ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पे सबसे लार्जेस्ट जो कंटिनेंट है हमारे एशिया है, जो कि अर्थ का वन थर्ड लैंडमास है। तो थ्री ट्वेंटी थ्री का हमारा आ जाएगा सेकेंड आंसर हो जाएगा। चौबीस है यहाँ पे the southernmost Himalayas are known as. Southernmost Himalaya की बात करें, हिमालय में तीन आपको रेंज देखने मिलेंगे। एक नदर मोस्ट में जिसको हिमाद्री बोलते हैं या ग्रेटर हिमालय बोलते हैं, दूसरा आपको देखने मिलेंगे मिडिल हिमालय, उसको बोलते हैं हिमाचल हिमालय बोलते हैं, तीसरी आपको देखने मिलेगी सदर मोस्ट में शिवालिक, ठीक है। तो तीसरी हमारी चौबीस का हमारा पहला आंसर हो जाएगा शिवालिक को, सदर मोस्ट हिमालय को शिवालिक बोलते हैं। तो पच्चीस दोस्तों यहाँ पे Sahyadris is known as, Sahyadri दोस्तों वेस्टर्न घाट को भी सह्याद्रीज बोलते हैं, कहाँ पे आपको महाराष्ट्र साइड में। तो हमारे पच्चीस का दो आंसर हो जाएगा, वेस्टर्न घाट को सह्याद्री बोलते हैं। छब्बीस की बात करें the Palk Strait lie between the continent. देखो पाल्क स्टेट, स्टेट हमारी क्या होती है, नैरो वाटर चैनल होती है जो दो कंटिनेंट को सेपरेट करती है। तो अब पाल्क स्टेट आपको श्रीलंका और इंडिया के बीच में देखने को मिलती है, तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में आपको पाल्क स्टेट देखने को मिलती है। छब्बीस का हमारा दूसरा आंसर हो जाता है। तो सत्ताईसवां यहाँ पे दोस्तों the Indian islands in the Arabian Sea are known as. Indian islands को Arabian Sea में आ, क्या बोलते हैं? तो दोस्तों यहाँ पे लक्षद्वीप बोलते हैं, Arabian Sea में जो आइलैंड्स है उसको बोलते हैं लक्षद्वीप, और बे ऑफ बंगाल में जो हमारे आइलैंड्स है उसको बोलते हैं अंडमान एंड निकोबार। तो सत्ताईस का हमारा दो यहाँ पे आंसर हो जाएगा लक्षद्वीप।
अट्ठाईसवां यहाँ पे देख लेते हैं, the oldest mountain range in India is. देखो सबसे oldest mountain range India की आप बात करोगे तो अरावली हिल्स है। इसकी आप एज बात करोगे तो जो सदर्न हमारी पेनिनसुलर इंडिया है उसका एज के अकॉर्डिंग, उसी का सेम एज का आपको देखने को मिलते हैं अरावली हिल्स भी। तो अरावली हिल्स सबसे ओल्डेस्ट है, उसके बाद हमारे सेकंड ओल्डेस्ट वेस्टर्न घाट आएंगे, फिर हमारे सबसे यंगेस्ट में हिमालय जाएंगे। तो अरावली दोस्तों हमारी आप बोल आप आ, ये हमारी फोल्ड माउंटेन्स के कैटेगरी में आते हैं। और आपको कमेंट करके बताना है कि अरावली रेंज किस किस स्टेट से होके गुजरती है, ठीक है। और सबसे हाईएस्ट जो हमारी पीक है अरावली में वो कौन सा है, आपको कमेंट करके बताना है। आ, तो यहाँ पे उनतीसवां दोस्तों, the world highest rainfall occur in. देखो दुनिया की सबसे ज़्यादा रेनफॉल कहाँ पे होता है, मेघालय में, आपको पता होगा। मेघालय में दोस्तों मॉनसून राम, ये देखोगे आपको मॉनसून राम मेघालय में है, ये यहाँ पे सबसे ज़्यादा रेनफॉल होती है, दुनिया की सबसे ज़्यादा रेनफॉल मेघालय में होती है, वो भी मॉनसून राम में। तो उनतीस का हमारा थर्ड हमारा आंसर हो गया। तीसवां है दोस्तों, mangrove forest can thrive. Mangrove mangrove forest के बारे में यूनिक हमारी फॉरेस्ट होती है जो आपको सैलाइन वाटर में ये होती है और कोस्टल एरिया में पाई जाती है। सबसे ज़्यादा वर्ल्ड की लार्जेस्ट हमारे Mangrove फॉरेस्ट हमारे सुंदरबन डेल्टा में पाया जाता है। तो तीस का हमारा ए आंसर हो जाएगा सैलाइन वाटर। दोस्तों आज का इकतीसवां प्रश्न है, mahogany rosewood tree are found in. देखो Mahogany, रोज वुड और इबोनी दोनों ही ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट हमारे एग्जाम्पल है। तो इकतीस का हमारा थर्ड हमारा आंसर हो जाएगा ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। बत्तीस की बात करें, Wild गोट और snow leopard are found in. देखो Wild गोट और स्नो लिपर्ड आपको हिमालयन रीजन में देखने को मिलती है। तो बत्तीस का हमारा ए हमारा फर्स्ट हमारा आंसर हो गया हिमालयन सॉरी हिमालयन रीजन। तैंतीसवां दोस्तों आज का लास्ट यहाँ पे प्रश्न है, during the south west monsoon period the moisture laden winds blow from. जो हमारी साउथ वेस्ट मानसून होती है, जो हमारी विंड्स कहाँ से फ्लो होती है, तो सी टू लैंड हमारी फ्लो होती है, आपको इंडियन ओशन से ओरिजिन होती है, एक होती है बे ऑफ बंगाल से भी ओरिजिन होती है, Arabian Sea से भी ओरिजिन होती है, और ये हमारे इंडियन कंटिनेंट की ओर फ्लो होती है। तो सी टू लैंड हमारे थर्टी थ्री का सेकेंड हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये रहा दोस्तों हमारी क्लास सिक्स की जो Geography की NCERT की जो MCQs हैं उसको हम लोग डिस्कस किए। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो कैसा लगा और यहाँ पे कुछ हेल्पफुल मिला कि नहीं आपको, और कितना स्कोर हुआ आपको ये भी आपको कमेंट करके बताना है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, thank you for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.